सो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का फिर से इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपको भी आपके फ़ोन नंबर पर सी के वाई सी का एक मैसेज आया हुआ है या आपके पास सी के वाई सी का एक मेल आया होगा, यानी जो भी आपका मेल आया है उसमें एक चौदह अंक का नंबर दिया गया होगा, या आपके पास जो मैसेज आया है उसमें भी आपको चौदह अंक का एक नंबर दिया गया होगा। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि सी के वाई सी है क्या और ये चौदह अंक का जो नंबर आपको मिला है वो नंबर आपको कहाँ यूज़ करना है, उसको आपको कैसे इस्तेमाल करना है, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपके पास भी आपके फ़ोन नंबर पर जो मैसेज मिला हुआ है, यानी सी के वाई सी का जो मैसेज आया है और उस मैसेज में एक जो चौदह अंक का नंबर दिया गया है, या आपके पास जो मेल आया है उस मेल में जो चौदह अंक का नंबर आपको दिया गया है वो आपका सी के वाई सी नंबर है। यानी उसके ये उस नंबर के ज़रिए आपको कहीं भी अगर के वाई सी की आपको ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर आपको कोई डॉक्यूमेंट ना देकर, यानी अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड जैसे आप देकर नॉर्मली के वाई सी कंप्लीट करते हैं, अब आपको वहां पर आधार कार्ड या पैन कार्ड देने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप उस चौदह अंक का नंबर वहां पर दे दीजिए, आपका जो के वाई सी है वो कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि के वाई सी तीन टाइप का होता है, जिस तरीके से आप नॉर्मली बैंक में जाते हैं और अपना के वाई सी कंप्लीट करते हैं अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड को देकर, और उसके बाद दूसरा के वाई सी होता है ई के वाई सी, यानी जो भी बायोमेट्रिक के जरिए, यानी अपना आधार नंबर डालकर आप फिंगरप्रिंट के जरिए जो के वाई सी कंप्लीट करते हैं वो ई के वाई सी है। और जो आपके पास ये मैसेज मिला हुआ है वो सी के वाई सी का मैसेज मिला हुआ है, इसका मतलब यानी सी के वाई सी का मतलब है सेंट्रल के वाई सी। और जो आप सेंट्रल के वाई सी हो जाता है ये बैंक की तरफ से ऑटोमेटिक हो जाता है, यानी के वाई सी आप कंप्लीट करते हैं तो जो भी आपका मेल आया होगा या जो भी मैसेज आया होगा आपके उस बैंक अकाउंट, यानी जो भी जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है, बैंक की तरफ से आपको ये मैसेज या मेल मिला होगा, तो आपका ऑटोमेटिक सी के वाई सी कंप्लीट हो जाता है। और एक बार सी के वाई सी अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो अब आपको के वाई सी की कहीं भी ज़रूरत हो वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट ना जमा करके सिर्फ अपने इस चौदह अंक का नंबर को दे दीजिएगा, तो आपका जो वहाँ पर के वाई सी वो के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस सी के वाई सी का बेनिफिट आपको यही मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।